Hello friend, आप देख रहे हो हमारा चैनल Grow Books. तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज हम फिर से अपने नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है The5Choices। इसका मतलब बेहतर तरीके से काम करने का रास्ता। इनका लेखक का नाम है Kory Kogon. तो चलिए बुक आपको दो लफ्ज़ में बताते हैं। The5Choices में हम देखेंगे कि किस तरह से हम अपने समय को अच्छे से इस्तेमाल करके अपने ज़रूरी कामों पर ध्यान दे सकते हैं। यह किताब हमें बताती है कि किस तरह से अपने अलग-अलग तरह के कामों को अलग-अलग समय में रखकर बेहतर काम करके बेहतर नतीजे पा सकते हैं। यह बुक किसके लिए है? वे जो अपने समय को अच्छे से इस्तेमाल करना सीखना चाहते हैं, वे जो पहले से बेहतर काम करने के तरीके जानना चाहते हैं, वे जो कसरत ना करके या कम सोकर समय बचा रहे हैं। अध्याय नंबर एक, यह किताब आपको क्यों पढ़नी चाहिए? आज के वक्त में भी हमारे पास 24 घंटे ही है, वहीं दो हाथ, दो आंखें और एक दिमाग, जिसका इस्तेमाल करके हम अपना काम पहले के वक्त में किया करते थे। लेकिन आज के वक्त में काम कुछ ज़्यादा हो गया है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि उतने ही समय में ज़्यादा काम कैसे किया जाए। यह किताब इस सवाल का जवाब देती है। यह किताब हमें काम और समय को अलग-अलग भागों में बांटने के महत्व के बारे में समझाती है और यह बताती है कि किस तरह से हम ऐसा करके बेहतर काम कर सकते हैं। इस बुक को पढ़कर आप सीखेंगे अलग-अलग तरह के काम को अलग-अलग कैटेगरी में क्यों रखना चाहिए, रोल टाइटल और रोल स्टेटमेंट क्या होता है, अपनी सेहत का ख्याल रखना क्यों ज़रूरी है। अध्याय नंबर दो, अच्छा काम करने के लिए अपने समय को अच्छे से इस्तेमाल करना सीखा सीखें। हम सभी को कभी ना कभी ऐसा ज़रूर लगा होगा कि हम एक दिन में कुछ ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकते थे अगर हमारा ध्यान न भटका होता। तो हम अक्सर ही उन चीज़ों से पीछा छुड़ाने के बारे में सोचते हैं जो हमारा ज़्यादा समय खाती है, लेकिन हम कभी इसमें सफल नहीं हो पाते। काम को अच्छे से मैनेज करने के लिए समय को अच्छे से मैनेज करना होगा। इसके लिए अपने समय को चार भागों में बांट दीजिए। सबसे पहले सबसे पहले भाग में आप उन कामों को रखिए जिन्हें कर पाना बहुत ज़रूरी है और उन्हें पूरा करने का प्रेशर आपके ऊपर बढ़ रहा है। दूसरे भाग में आप उन कामों को रखिए जो लंबे समय में आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं, लेकिन इस समय ज़रूरी नहीं है।
तीसरे भाग में उस काम को रखिए जिसे आपको समय समय पर करना होता है, जो अर्जेंट होता है लेकिन ज़रूरी नहीं होता। इस भाग में आप अपने ईमेल चेक करने का काम रख सकते हैं। चौथे भाग में उन कामों को रखिए जो आप करते हैं लेकिन आपको नहीं करना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए अपने दोस्तों से गपशप करना, सोशल मीडिया इस्तेमाल करना और दूसरी चीज़ें। अब इसमें आपको अपना सबसे ज़्यादा समय उस काम को देना है जो लंबे समय में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, लेकिन इस समय ज़रूरी नहीं है। यानी कि दूसरे भाग के कामों पर अगर इन कामों को करते वक्त कोई दूसरा काम आपके रास्ते में आता है तो आप खुद को तो आप खुद से तीन सवाल पूछिए। ये काम मुझसे कौन करने को कह रहा है? इस काम को करने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं? क्या इसे अभी करना ज़रूरी है? अगर वो काम आपके बॉस या आपके मैनेजर ने ना दिया हो और उसे तुरंत करना ज़रूरी ना हो तो उसे मत कीजिए। आप उस काम पर ध्यान दीजिए जो आप पहले से कर रहे थे। जब आप दूसरे भाग वाले काम पर ज़्यादा ध्यान लगाते हैं तो आप लंबे समय में कामयाब रहते हैं। अध्याय नंबर तीन, अपनी मंजिल को दिए गए समय के अंदर हासिल करने के लिए अपना रोल टाइटल और रोल स्टेटमेंट तैयार कीजिए। आपको पता लग गया है कि अगर आप उस काम पर ध्यान लगाएंगे जो ज़रूरी है और लंबे समय में आपको फ़ायदा देगा, लेकिन कौन सा काम ज़रूरी है यह पता कैसे करें? हर दिन एक ही काम ज़रूरी नहीं हो सकता। बदलते वक्त के साथ अलग-अलग तरह के काम अलग-अलग दिन के लिए ज़रूरी हो सकते हैं। इसलिए आपको सबसे पहले यह देखना होगा कि आपको कहाँ पर पहुँचना चाहते हैं और उसके लिए आपको कौन-कौन से कदम उठाने होंगे। अपनी मंजिल को पहचानिए और उसके पाने के लिए आपको जो जो काम करना पड़े उसे तय कीजिए। फिर उन कामों को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटिए और एक बार में एक काम को पूरा कीजिए। आपकी मंजिल आपका रोल स्टेटमेंट है और वो हर दिन के लिए काम जिन पर और हर दिन के काम जिन पर आपको अपना सबसे ज़्यादा ध्यान लगाना है वो आपका रोल टाइटल है। एग्जाम्पल के लिए, अगर आपको अपनी कंपनी को अगले एक साल में एक करोड़ के प्रॉफिट तक लेकर जाना है तो यह आपका रोल स्टेटमेंट हो गया। अब अगर उसके लिए आपको मार्केट की ज़रूरत को समझकर एक नया प्रोडक्ट बनाना है और फिर नए ग्राहक को वो प्रोडक्ट बेचना है तो ये इतने सारे काम आपके रोल टाइटल हो गए। अब एक काम को उठाइए और उसे पूरा कीजिए। आप खुद को समय उतना दीजिए जितने में उस मंजिल को हासिल कर पाना संभव हो। एग्जाम्पल के लिए, आप यह मत कहिए कि मैं अगले महीने तक अपने कंपनी को एक करोड़ के प्रॉफिट तक लेकर जाऊंगा, क्योंकि इतने कम समय में यह सारे काम कर पाना संभव नहीं है।
जब आप अपनी मंजिल, उसमें लगने वाला समय और उसे हासिल करने के लिए सारे कामों को तय कर ले, तो अपनी टीम को पहले से बेहतर बनाने की कोशिश कीजिए। उन्हें इस काबिल बनाइए कि वो आपको वहाँ तक लेकर जा सके। अध्याय नंबर चार, ज़रूरी कामों को दूसरे कामों से अलग करने के लिए एक लिस्ट बनाइए। पैरेटो प्रिंसिपल कहता है कि हमारी 20 परसेंट मेहनत हमारे 80 परसेंट कामयाबी के लिए जिम्मेदार होता है। यानी कि सिर्फ कुछ खास तरह के काम हैं जिन्हें करने से आप अपनी 80 परसेंट कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले इन खास तरह के कामों पर ध्यान दीजिए। हम अक्सर उन बाकी के 80 परसेंट कामों को करने में इतने व्यस्त हो जाते हैं कि हम उन ज़रूरी 20 परसेंट काम पर ध्यान दे पाते, दे ही नहीं पाते। इससे हमारी बहुत सारी एनर्जी और समय ख़त्म हो जाता है। इसलिए आपको ज़रूरत है अपने काम की एक लिस्ट बनाने की। इस लिस्ट में वो सारे काम लिखिए जो आप, जो आपको अगले हफ्ते करने हैं। आप यह तय कीजिए कि सबसे पहले मार्केट की ज़रूरतों को समझने के लिए आपको कितना समय देना है। साथ ही यह भी देखते रहिए कि इसके अलावा आपको कौन-कौन से काम करने हैं। उन कामों को बचे हुए समय में रख दीजिए। जब आप एक लिस्ट बनाते हैं तो आप यह फैसला करते रहिए कि आपको कितना समय ज़रूरी कामों को देना है और कितना समय अर्जेंट काम को। अब जब ज़रूरी काम करने का समय होगा तब अर्जेंट काम उसके रास्ते में नहीं आ सकता, क्योंकि उसे आपने एक दूसरे समय में रख दिया है। जब आप डेट और टाइम के हिसाब से प्लानिंग करते हैं तो आपके कामयाबी की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि आपको समझ में आने लगता है कि किस तरह से अपने समय का इस्तेमाल करके उन सारे कामों को करेंगे जो आपको वहाँ तक लेकर जाएंगे। इसलिए अपना कुछ समय निकाल कर प्लानिंग कीजिए। अध्याय नंबर पाँच, उन सारे कामों को कंप्यूटर के लिए छोड़ दीजिए जो ज़रूरी नहीं है। जब भी हम कोई नया फैसला लेने वाले होते हैं या कुछ नया काम करने के लिए बारे में सोचते हैं तो उसमें चार तरह के काम आ सकते हैं। शेड्यूल्ड टास्क, ये वो काम है जो एक दिए गए समय पर होने हैं। एग्जाम्पल के लिए बोर्ड मेंबरों के साथ आपकी मीटिंग। अनशेड्यूल्ड टास्क, ये वो काम है जिन्हें करने का कोई खास समय नहीं है। एग्जाम्पल के लिए अपनी कंपनी की रिपोर्ट देखना। कॉन्टैक्ट, अपने ग्राहकों या प्रतियोगियों की जानकारी इकट्ठा करना। नोट्स, वो काम है जो अचानक से आपको करने के लिए दे दिए जाए हैं। अब इन सारे कामों को आप एक कैलेंडर में रखिए ताकि आप यह देख सकें कि आपको असल में कौन से काम किस डेट तक करने हैं। आप उसमें अपने उन क्लाइंट्स को एक ख़ास डेट दे दीजिए जिनसे आपको मिलना है और मीटिंग को एक ख़ास डेट दे दीजिए।
एक बार आपने यह देख लिया कि आपको कितने कम तक, एक बार आपने यह देख लिया कि आपको कितने काम कब तक करने हैं, तो अब उन सॉफ्टवेयर्स की तलाश कीजिए जो आपका काम आसान कर सकते हैं या फिर आपके लिए काम कर सकते हैं। आप ईमेल फ़िल्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कुछ खास तरह के ईमेल्स को अपने आप जवाब भेज सकता है, या फिर आप एक ऑटोमेटिक मैसेज सेंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके क्लाइंट्स को अपने आप डेट और टाइम के बारे में जानकारी भेज दे। इस तरह से आप अपना कुछ समय बचा सकते हैं और उस काम पर ध्यान दे सकते हैं जो ज़रूरी है। अध्याय नंबर छः, अपने काम को अच्छे से कर पाने के लिए अपनी ज़रूरतों का ख्याल रखिए। बहुत से लोग बिना अपनी सेहत का ख्याल रखे सारा दिन सिर्फ काम काम किए जाते हैं। उन्हें लगता है कि कम सोकर, कसरत ना कर कर और अपनी सेहत का ख्याल ना रख कर वे समय बचा रहे हैं और ज़्यादा काम कर रहे हैं। ज़रूर वे ज़्यादा काम तो कर रहे हैं पर अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनका दिमाग अच्छे से काम नहीं कर पाता। अपने दिमाग का ख्याल रखने के लिए आपको यह देखना होगा कि आपकी एनर्जी कहाँ से आती है। अक्सर हमारी एनर्जी तीन जगह से आती है और वह है हमारे काम को लेकर, हमारे लगाव से। अगर हम जो काम कर रहे हैं उससे हमें प्यार है, उसे करने के लिए हमारे अंदर प्रेरणा अपने आप आ जाती है। इसका मतलब आपको अपना करियर उस जगह पर कभी नहीं बनाना चाहिए जहाँ पर पैसे हो पर काम से प्यार ना हो। किसी काम को बेहतर तरीके से कर पाने में जो खुशी, जो सुकून मिलता है, वो हमें और काम करने की प्रेरणा देता है। इसके बाद आपके दिमाग को एनर्जी मिलती है आपकी सेहत से। अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है तो आपका दिमाग अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। इसलिए अपने काम के बीच में उठकर थोड़ा टहल लीजिए और रोज़ सुबह उठकर कसरत कीजिए, क्योंकि इससे आपका शरीर सेहतमंद रहता है और आपके दिमाग को भी सेहतमंद रखता है। तीसरा है आपके आसपास के लोग। जब आप उन लोगों के बीच में होते हैं जो आपसे नफरत करते हैं या जिन्हें आप पसंद नहीं करते, तो आपकी एनर्जी अपने आप ख़त्म होने लगती है। अच्छे दोस्त और अच्छे लोग हमारे अंदर उत्साह भरते हैं और हमें कामयाब होने के लिए आगे ढकेलते हैं। इसलिए अपने आसपास के लोगों पर ख़ास ध्यान दीजिए। कुल मिलाकर बेहतर तरीके से काम कर पाने के लिए अपने ज़रूरी कामों को अपने बाकी के कामों से अलग कीजिए और यह तय कीजिए कि कौन से काम पर आपको कितना समय देना है। फिर एक बार में एक काम को पूरा कीजिए। उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कीजिए जो आपका काम आसान कर सकती है और साथ ही अच्छा काम कर पाने के लिए अपनी सेहत का ध्यान रखिए।
अगर आपके पास कुछ ज़्यादा ईमेल आते हैं तो आपको अपने इनबॉक्स को मैनेज करना चाहिए। जो मैसेज बहुत पुराने हो गए हैं उन्हें अचीव कर दीजिए और बाकी के मैसेज को समय के हिसाब से अरेंज कर दीजिए। कुछ फ़िल्टर लगा दीजिए ताकि आने वाले समय के सारे मेल अपने आप अलग-अलग फोल्डर में सेव हो जाए और आपको वहीं देखने को मिले जो आपके काम का है। हर दिन कसरत कीजिए और अच्छा खाना खाइए। ज़्यादा काम करने वाले ज़्यादा काम इसलिए कर पाते हैं क्योंकि वे खुद का ख्याल रखते हैं। उन्हें पता होता है कि जंग जीतने के लिए पहले हथियार के जंग को साफ करना होगा। इसलिए आप खुद के लिए समय निकालिए और उसमें कसरत कीजिए।